कोई भी अधिकारी आके कोई नियम बना दे, उसके तहत कुछ कर दे और बाद में खामियाजा सिर्फ अभ्यर्थियों को भुगतना पड़े, तो कोर्ट को भी ये चीज़ देखना चाहिए। patna high court हो, सुप्रीम कोर्ट हो या कोई भी कोर्ट हो, ये चीज़ देखना चाहिए। क्यों नहीं देखा जा रहा है भाई? कोर्ट में भी आखिर जज जो है वो भी तो कभी ना कभी स्टूडेंट थे, ऐसा तो थोड़े कि जज बन गए डायरेक्ट, वो भी स्टूडेंट थे, पढ़ाई करके तब जज बने हैं।
हम्म।
और अभी जो परिस्थिति पैदा हुई है इसके लिए जिम्मेवार देश के नेता है, हमारे देश के नेता है, मंत्री है, सांसद विधायक है, कोई आवाज़ नहीं उठाता।
हम्म।
क्यों नहीं उठाता भाई? क्या डर है आपको? अगर गलत हो रहा है युवाओं के प्रति तो आप क्यों नहीं बोलते हैं खुलकर? किसी भी नेता की हिम्मत हुई या किसी भी नेता ने कहा कि नरेंद्र मोदी जी इस पर आप फैसला लीजिए, अध्यादेश ला दीजिए, B.Ed वाले मामले पर क्यों नहीं लाया गया?
हम्म। हम्म।
या फिर उस समय जब लाया गया कि B.Ed वाले वन टू फाइव में भर सकते हैं, उस समय क्यों किसी ने विरोध नहीं किया? किसी नेता ने विरोध नहीं किया?
हम्म।
करना चाहिए था ना कि भाई इसका दुष्परिणाम आगे होगा जाकर, उस समय उसी समय रोका जाना चाहिए। तो यहाँ तो बस वोट बैंक की राजनीति चल रही है, तुष्टिकरण की राजनीति चल रही है, सब लोग बस युवाओं का इस्तेमाल कर रहे हैं ना। आखिर नेता के लिए, सरकार के लिए आधी रात को भी कोर्ट खुल सकता है, खुला है ना हमारे देश में तो उदाहरण है, ये तो हम अपने मन से नहीं बोल रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
रात के बारह बजे दो बजे भी कोर्ट खुल सकता है, लेकिन ये जो हजारों लाखों स्टूडेंट्स हैं उनके लिए आप क्या दो महीना तीन महीना में भी डिसीजन नहीं दे सकते?
हम्म। बीपीएससी टीआरई वन में भी केके पाठक थोड़ा गए थे, लेकिन आपको लगता है कि जो लेट से गए उसी का खमियाजा B.Ed अभ्यर्थियों को भुगतना पड़ा।
लेट से, बहुत लेट से गए, बिल्कुल उसका खमियाजा भुगतना पड़ा B.Ed अभ्यर्थियों को। जो एनसीटीई ने गाइडलाइन जारी किया, सबसे पहले तो उन लोगों को सजा मिलनी चाहिए थी कि कैसे आपने पूरे देश में कर दिया कि भाई B.Ed वाले वन टू फाइव में जा सकते हैं, तो सबसे पहले उनको सजा मिलनी चाहिए ना।
हम्म। केके पाठक पर आपको भरोसा है कि वो एक्शन तुरंत लेंगे इस पर?
देखिए बाकी तो जगह एक्शन लेते हैं, उनको चाहिए कि जल्द जाएं, हम तो भरोसा ही कर सकते हैं।
हम्म।
जो सक्रियता आप स्कूलों में जा जा कर दिखा रहे हैं, ट्रेनिंग सेंटरों पे जाके दिखा रहे हैं, कम से कम इस मामले पे भी आप।
नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं राजमोहन तिवारी। Bihar में शिक्षक बहाली को लेकर आज patna high court ने बड़ा फैसला सुनाया है। छठे चरण में जो B.Ed धारी अभ्यर्थी प्राथमिक विद्यालयों में नियुक्त हुए थे, उनकी नियुक्ति को रद्द करने का फैसला High Court के तरफ से जारी कर दिया गया और उसके बाद बिहार सरकार को ये आदेश भी दिया गया है कि नए सिरे से फिर से शिक्षकों की बहाली की जाए। अब कैसे करेगी ये तो राज्य सरकार के ऊपर है, लेकिन Bihar में बाईस हजार प्राथमिक विद्यालयों में B.Ed धारी शिक्षकों पर गाज गिरने जा रही है। इसी पर बात करेंगे, हमारे साथ छात्र नेता दिलीप हैं और शिक्षक बहाली के साथ ही Bihar में अभ्यर्थियों की लड़ाई लंबे समय से लड़ते रहे हैं। एक तो Bihar में बेरोजगारी का दंश अभ्यर्थी झेलते हैं, लड़ाई लड़ते हैं और उसके बाद परीक्षा होती है, फिर नौकरी होती है और अब नौकरी भी मिलती है तो छिन जाती है। High Court के इस फैसले को आप कैसे देखते हैं?
देखिए High Court का जो फैसला आया उस पर तो मैं कोई टिप्पणी नहीं करूंगा, आ, क्योंकि अब कोर्ट का फैसला है तो उस पर कुछ बोलना उचित नहीं है।
हम्म।
लेकिन मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि जब इनकी नियुक्ति हुई थी तो अभ्यर्थी जो जॉब में चले गए तो अभ्यर्थी तो खुद से नियुक्ति पत्र नहीं लिए थे, इनको तो सरकार ने ही नियुक्त किया ना।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
जो वैकेंसी निकली, विज्ञापन आया, जो निया-, नियमावली बनी, उसी के अनुसार इनकी बहाली हुई।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो नियमावली तो अभ्यर्थियों ने नहीं बनाया था, सरकार ने बनाया, तो फिर उसकी सजा अभ्यर्थियों को क्यों मिल रही है?
नहीं बनाया। हम्म। हम्म।
हम तो यही कहेंगे मानवीय आप पक्ष देखिए, कानूनन पक्ष देखिए, सब कुछ देखिए।
हम्म।
तो ये इसमें एनसीटी को भी देखना चाहिए था कि एनसीटी ने क्या उस समय रूल बनाया, तो एनसीटी क्या गलत नहीं था, तो एनसीटी को भी सजा मिलनी चाहिए, सरकार को भी सजा मिलनी चाहिए, सिर्फ अभ्यर्थी को क्यों सजा मिल रहा है?
हम्म। हम्म। देखिए, Bihar में बड़े स्तर पर शिक्षक बहाली बीते दिन ही निकली, प्रक्रिया संपन्न हो गई। बीपीएससी के जरिए एक लाख सत्तर हजार शिक्षकों की बहाली। उसी दौरान सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला B.Ed अभ्यर्थियों को लेकर आया था, उसी का हवाला देकर High Court ने छठे चरण के अभ्यर्थी, जो शिक्षक अभ्यर्थी उस दौरान नियुक्त हुए थे, उनकी नियुक्ति को रद्द किया है। सही है या गलत है?
देखिए, हम लोग तो सीधा सीधा यही जानते हैं कि इस देश में यही होता है कि जब कोई डिसीजन आता है या कानून बनता है उसके बाद वो लागू होता है, उससे पहले की घटना पे वो लागू नहीं होता है।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
तो अब patna high court ने किन परिस्थितियों में दिया ये तो मुझे नहीं पता, मैं उस पर बोल भी नहीं सकता क्योंकि मैं कानून विशेषज्ञ नहीं हूँ।
हम्म। हम्म।
ये तो कानून विशेषज्ञ लोग इस पर ज़्यादा बोलेंगे, लेकिन हम लोग तो यही जानते हैं कि जब कोई कानून बनता है या डिसीजन आता है कोर्ट का, उसके बाद वो लागू होता है, उससे पहले कैसे लागू हो सकता है।
हम्म।
और B.Ed का जो टी आर ई वन के समय आया डिसीजन सुप्रीम कोर्ट का, तो वो तो उसके बाद ग्यारह अगस्त को आया था डिसीजन, तो उसके बाद लागू होना चाहिए।
हम्म।
हम लोग तो यही जानते हैं।
हम्म।
बाकी अब patna high court ने किन परिस्थिति में दिया ये तो, और केके पाठक जी जब इतना दिखा रहे हैं सब कुछ, तो इनको तुरंत जाना चाहिए, अभ्यर्थियों के पक्ष में सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
टी आर ई वन में तो बहुत लेट से गए, लेकिन कम से कम इसमें इस मुद्दे पे उनको तुरंत जाना चाहिए कि जो स्थिति उत्पन्न हुई है, जो अभ्यर्थी जो अब शिक्षक बन चुके हैं बाईस हज़ार, उनके ज़िंदगी और मरण का सवाल है, जीवन मरण का सवाल है।
हम्म। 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 अच्छा, जीवन मरण का सवाल।
बिल्कुल, वो लोग तो नौकरी में थे, वो लोग तो आगे भी रोजगार की का उम्मीद छोड़ दिए कि कहीं कहीं और जाएंगे, और सेवा के साथ साथ अपने को रोजगार इसी में समझ लिए कि अब हमको सेवा के साथ साथ रोजगार भी यहीं मिल गया, सेवा भी करना है, रोजगार भी मिल गया।
हम्म। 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 मिल। हम्म।
तो वो लोग तो कहीं अब एज खत्म हो गया होगा बहुत लोगों का, वो कहीं और नौकरी नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
और सबसे बड़ी बात कि सरकार ने ही उनको नियुक्ति किया, सरकार ने जो नियमावली बनाई उसके अनुसार उनकी नियुक्ति हुई, इसमें अभ्यर्थियों ने तो अपने मन से कुछ नहीं किया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इन सब चीज़ों को देखना चाहिए था। और हम तो ये कहेंगे अभ्यर्थी हो तो जाएंगे ही, जो लोग कोर्ट में लड़ रहे थे तो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, लेकिन Bihar सरकार को और खासकर केके पाठक जी को जाना चाहिए सुप्रीम कोर्ट, और इस मामले को जितना जल्द हो इस मामले का निपटारा होना चाहिए ताकि अभ्यर्थी परेशान न रहे।
केके पाठक पर आपको भरोसा है कि वो एक्शन तुरंत लेंगे इस पर?
देखिए, बाकी तो जगह एक्शन लेते हैं, उनको चाहिए कि जल्द जाएं, हम तो भरोसा ही कर सकते हैं, विश्वास ही रख सकते हैं, और हमसे उनसे अपील भी कर रहे हैं कि जो सक्रियता आप स्कूलों में जा जा कर दिखा रहे हैं, ट्रेनिंग सेंटरों पे जाके दिखा रहे हैं, कम से कम इस मामले पे भी आप वो सक्रियता दिखाइए, ताकि जो हो सके, जितना जल्द हो सके अभ्यर्थियों को न्याय मिल सके।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि किसी को नौकरी आप दे दिए और दो साल, तीन साल, चार साल से कोई जॉब कर रहा है और उसको आप अचानक से हटा दीजिए, तो इसमें उनका उनका कोई कसूर भी नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कसूर तो अभ्यर्थी का नहीं है। हाँ, अगर पैसा देकर या पैरवी कराकर, धांधली सेटिंग कराकर वो नौकरी लिए रहते, तब तो आप उनको बीस साल बाद भी हटाइए तो हम लोग स्वागत करेंगे उसका, तो, तो जितना सजा दीजिए हम लोग स्वागत करेंगे।
हम्म। हम्म।
लेकिन यहाँ तो चूंकि ऐसी बात नहीं है, यहाँ तो ये एक नियम की बात है कि B.Ed वाले को मान्य करना है कि नहीं करना वन टू फाइव में।
हम्म।
तो जो एनसीटीई ने गाइडलाइन जारी किया, सबसे पहले तो उन लोगों को सजा मिलनी चाहिए थी कि कैसे आपने पूरे देश में कर दिया कि भाई B.Ed वाले वन टू फाइव में जा सकते हैं, तो सबसे पहले उनको सजा मिलनी चाहिए ना।
हम्म।
उसके बाद Bihar सरकार ने विज्ञापन निकाला, वैकेंसी जो भी हुआ ज्वाइनिंग दिया गया। तो ये बार बार जो इस तरह की घटना देश में हो रही है, तो ये हमारे देश में, Bihar में तो है ही, और पूरे देश की बात मैं कर रहा हूँ, केंद्र सरकार हो या अन्य राज्य सरकार या Bihar सरकार हो, ये देश के प्रति, देश के युवाओं के प्रति इन लोगों का रवैया ठीक नहीं है।
हम्म।
आज तक हमारे देश में एक स्वच्छ, निष्पक्ष और ईमानदार शिक्षा नीति नहीं बन पाई है और इसका घोर अभाव है। और कोई भी नेता, कोई भी सरकार इसके लिए पहल नहीं करती है, कोई नेता पहल नहीं करते हैं, सिर्फ दिखावा करते हैं। और जो भी बनाया जाता है नियम शिक्षा को लेकर, वो अपने लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए बनाया जाता है, चाहे जिस रूप में फायदा पहुंचाए।
हम्म।
तो जब तक ऐसा देश में चलेगा, उसका नुकसान अभ्यर्थियों को, युवाओं को भुगतना पड़ रहा है। अब देश के युवाओं को भी समझना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा कि हम किस तरफ जा रहे हैं।
हम्म।
आखिर केंद्र सरकार क्यों चुप हो जाती है B.Ed के मामले पर? एनसीटीई, केंद्र सरकार क्यों और केंद्र सरकार क्यों चुप हो गई?
हम्म।
केंद्र सरकार को वहां बोलना चाहिए ना। जब आपने ही ये कोई नियमावली बनाया, आपने ही कोई नियम बनाया, उसके तहत बहाली हुई, उसके तहत किसी ने B.Ed कोर्स किया, और जब मन हुआ आप उसको कहिएगा कि नहीं ये अमान्य है, तो केंद्र सरकार कर क्या रही है, क्यों आपने लाया?
हम्म।
तो केंद्र सरकार को भी सजा मिलनी चाहिए, उस समय जो भी अधिकारी थे उनको सजा मिलनी चाहिए।
हम्म।
तो कोर्ट को भी ये देखना चाहिए कि कोई भी सरकार, कोई भी अधिकारी आके कोई नियम बना दे, उसके तहत कुछ कर दे और बाद में खामियाजा सिर्फ अभ्यर्थियों को भुगतना पड़े, तो कोर्ट को भी ये चीज़ देखना चाहिए। patna high court हो, सुप्रीम कोर्ट हो या कोई भी कोर्ट हो, ये चीज़ देखना चाहिए। क्यों नहीं देखा जा रहा है भाई? कोर्ट में भी आखिर जज जो है वो भी तो कभी ना कभी स्टूडेंट थे, ऐसा तो थोड़े कि जज बन गए डायरेक्ट, वो भी स्टूडेंट थे, पढ़ाई करके तब जज बने हैं।
हम्म।
तो उनको देखना चाहिए ये चीज़। अचानक से आप कुछ patna high court हो या सुप्रीम कोर्ट हो, डिसीजन आता है, तो ये देखना चाहिए कि किन परिस्थितियों में केंद्र सरकार ने लागू किया, किसको फायदा पहुंचाने के लिए किया, क्या क्या नहीं किया, तो उन लोगों पर भी कार्रवाई होनी चाहिए। और अभी जो परिस्थिति पैदा हुई है, इसके लिए जिम्मेवार देश के नेता है, हमारे देश के नेता है, मंत्री है, सांसद विधायक है, कोई आवाज़ नहीं उठाता।
हम्म।
क्यों नहीं उठाता भाई? क्या डर है आपको?
अगर गलत हो रहा है युवाओं के प्रति तो आप क्यों नहीं बोलते हैं खुलकर? किसी भी नेता की हिम्मत हुई या किसी भी नेता ने कहा कि नरेंद्र मोदी जी इस पर आप फैसला लीजिए, अध्यादेश ला दीजिए, B.Ed वाले मामले पर क्यों नहीं लाया गया?
हम्म। हम्म।
या फिर उस समय जब लाया गया कि B.Ed वाले वन टू फाइव में भर सकते हैं, उस समय क्यों किसी ने विरोध नहीं किया? किसी नेता ने विरोध नहीं किया?
हम्म।
करना चाहिए था ना कि भाई इसका दुष्परिणाम आगे होगा जाकर, उस समय उसी समय रोका जाना चाहिए। तो यहाँ तो बस वोट बैंक की राजनीति चल रही है, तुष्टिकरण की राजनीति चल रही है, सब लोग बस युवाओं का इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे वो Bihar में हो या किसी और राज्य में हो या देश स्तर पे हो। देश के युवाओं को सिर्फ इस्तेमाल किया जा रहा है वोट बैंक के रूप में, बाकी उनके हित से मतलब हमारे देश के, हमारे राज्य के नेताओं को नहीं है, और उसी का दुष्परिणाम आज भुगतना पड़ रहा है।
2021 में ये छठे चरण की बहाली प्रक्रिया संपन्न हुई थी। बड़े विरोध प्रदर्शन और आंदोलन के बाद अभ्यर्थियों की एक बड़ी जीत उस दौरान हुई थी। लेकिन जिस तरीके से दो साल अभ्यर्थी शिक्षक बनकर रहे, उन्होंने पढ़ाया और अब उन्हें नौकरी से हाथ धोना पड़ सकता है। ऐसा लगता है कि दिलीप जो है उनके साथ खड़े हैं।
बिल्कुल हम लोग उनके साथ जहां भी अन्याय होगा उनके साथ खड़े हैं।
आप मानते हैं कि यह अन्याय है?
बिल्कुल मैं तो मानता हूं कि अन्याय है। किसी को आप, आप अपने नियम के तहत बहाली कराए, अपने नियमावली निकाला और उसके अनुसार उन्होंने फॉर्म भरा और उसको नौकरी मिल गई, आप उसको दो साल तीन साल बाद हटा रहे हैं तो, तो अन्याय है ही।
हम्म। आपको क्या लगता है क्या फैसला निकल लेना चाहिए था कोर्ट को इस पर?
देखिए अब कोर्ट के डिसीजन पे तो हम लोग कुछ बोलने के लिए योग्य नहीं है, लेकिन हाँ मानवीय अदालत,
हम्म। फिर कोर्ट ने जब ये बहाली बहाली चल बहाली चल रही थी उस दौरान ही ये मैटर जो था वो कोर्ट पहुंचा था। कई अभ्यर्थी जो हैं वो इस मैटर को लेकर High Court में गए थे कि B.Ed अभ्यर्थियों को प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षक नहीं बनने देना चाहिए। उस दौरान कोर्ट ने बहाली प्रक्रिया को आगे बढ़ाने की इजाज़त दे दी थी, लेकिन अब दो साल अढ़ाई साल के बाद ये फैसला आया है और बड़ा झटका माना जाएगा उन B.Ed धारी अभ्यर्थियों के लिए।
देखिए ये कोर्ट को करना चाहिए था ना उसी समय, अगर patna high court में केस गया इस चीज़ के लिए, उसी समय उनको बहाली को स्थगित करना चाहिए था, आदेश देना चाहिए कि जब तक इसका डिसीजन हम नहीं दे देते हैं तब तक आप नौकरी नहीं कीजिए।
हम्म। लेकिन Bihar में फिर फिर वही सिलसिला शुरू हो जाएगा। मैटर कोर्ट में गया, बहाली लटक गई, कई सालों तक तो लटकी रहती।
तो कोर्ट को इसमें संज्ञान लेना चाहिए ना, जल्दी डिसीजन देना चाहिए था।
हम्म मतलब आपको लगता है लेट किया उन्होंने।
बहुत लेट हुआ। उसी समय ये सब मामलों में त्वरित कार्रवाई होनी चाहिए ना।
हम्म
आखिर नेता के लिए, सरकार के लिए आधी रात को भी कोर्ट खुल सकता है, खुला है ना हमारे देश में तो उदाहरण है, ये तो हम अपने मन से नहीं बोल रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
रात के बारह बजे दो बजे भी कोर्ट खुल सकता है, लेकिन ये जो हजारों लाखों स्टूडेंट्स हैं उनके लिए आप क्या दो महीना तीन महीना में भी डिसीजन नहीं दे सकते?
हम्म हम्म
ये हमारे देश के नेताओं को और जो जज साहब लोग हैं उनको भी ये सोचना चाहिए कि आप ऐसे मामलों में इतना लेट लतीफ़ी अगर डिसीजन देते तो उसका आप देखिए कितना कहा भी गया है ना कि अगर न्याय देर से मिले तो वो भी अन्याय होगा, वो न्याय नहीं कहा जाएगा। वही बात आज हो गया, आपने देर से किया, डिसीजन दिया, उसका आप देखिए एक तरफ तो न्याय मिल गया, मान लीजिए जो लोग कोर्ट गए होंगे कि B.Ed वाले को आप बाहर कीजिए, उनको तो न्याय मिल गया, लेकिन जो बाहर हुए उनके साथ तो अन्याय हो गया।
हम्म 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 हम्म
अगर उसी समय डिसीजन दे दिया गया होता तो ये बहाली में शामिल ही नहीं इनको किया जाता, तो इनके साथ अन्याय नहीं होता।
हम्म हम्म।
इसीलिए मैं कह रहा हूँ आज जो लोग खुश होंगे कि B.Ed वाले को बाहर कर दिया गया, तो उनको हम यही कहना चाहेंगे कि आप खुद को अपने वहाँ पे रख के देखिएगा, आपके साथ अगर ऐसा हुआ रहा तो तब आप क्या, आप पे क्या बीतती। तो यहाँ पे दोषी सरकार है, हमारा सिस्टम है, तो उसके खिलाफ हम लोग को लड़ना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
आपस में मत लड़िए।
हम्म।
dilip kumar किसी के पक्ष में या विपक्ष की बात नहीं है, क्योंकि B.Ed वालों के साथ अन्याय हुआ, बाईस हजार जो शिक्षक बन चुके उनको बाहर किया जा रहा है, तो उनके प्रति तो हमारी सहानुभूति होगी, क्योंकि उनको बाहर किया जा रहा है तो उनके हक में ना हम बोलेंगे।
हम्म। हम्म।
बाकी जो नियम के अनुसार हो उसका तो हम समर्थन करते ही हैं। हम तो पहले भी बोले कि भाई B.Ed जो B.Ed वाले को अलाउ किया गया, किन परिस्थिति में किया गया, क्यों किया गया, उसी समय रोक दिया जाता, नहीं किया जाता तो आज ये परिस्थिति ही नहीं आती।
नहीं आती। हम्म।
या फिर किया गया तो एनसीटीई को और केंद्र सरकार को खड़ा होना चाहिए था B.Ed वालों के साथ, तो आप तो कहीं खड़े नहीं हुए, सिर्फ कर दिए, खामियाजा स्टूडेंट्स को भुगतना पड़ रहा।
हम्म। अब अब स्टूडेंट क्या करेगा, अब इसमें वो कहाँ फंस गया?
देखिए अब तो जो शिक्षक हैं जो इसके चलते बाहर हो रहे हैं उनको तो सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए, जाएंगे भी, और सरकार को भी, बिहार सरकार को भी, और
हम्म। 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 आपको लगता है कि बिहार सरकार को पहल सबसे पहले करना?
बिल्कुल बिहार सरकार को करनी चाहिए और केके पाठक जी को करना चाहिए।
हम्म।
सबसे ज्यादा जो है केके पाठक जी को इसमें सक्रियता दिखानी चाहिए।
नुकसान आपको कहाँ कहाँ दिखाई दे रहा है? एक तो जो शिक्षक बाहर हुए उनका नुकसान है ही व्यक्तिगत तौर पर, लेकिन इसके अलावा बिहार के विद्यालयों में शिक्षक फिर कम।
बिल्कुल कम हो जाएगा। बाईस हजार जो पढ़ा रहे हैं, चार साल, तीन साल, दो साल जो भी हो उनका, वो दो साल से हो चाहे जितना भी समय से हो, वो तो अचानक से अगर हट जाएंगे तो खाली हो जाएगा, पूरा सीट उतना खाली हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये तो शिक्षा पे भी असर पड़ेगा, उसका शिक्षा व्यवस्था पे भी पड़ेगा, और प्लस जो बाहर होंगे उनके जीवन मरण का ये सवाल हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो ये तो दोनों तरफ से मतलब
सुप्रीम कोर्ट पर क्या लगता है आपको कि कुछ हक में फैसला आ सकता है अभ्यर्थियों के?
देखिए वो आ सकता है, ये तो सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए।
क्योंकि हवाला जो है High Court का वो सुप्रीम कोर्ट के स्टेटमेंट का है और उनके फैसले का है।
देखिए उस समय लेकिन आया भी था बहुत सारे केस में कि भाई जिस दिन डिसीजन आया उसके बाद इसका असर होगा, लागू होगा।
हम्म।
तो अब patna high court ने किन परिस्थितियों में दिया उस पर तो मैं नहीं कुछ बोलूंगा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए और जाएंगे भी शिक्षक अभ्यर्थी निश्चित जाएंगे वो लोग।
हम्म। हम्म।
और सरकार को पहल करनी चाहिए, केके पाठक जी को खासकर पहल करनी चाहिए, ताकि ये जो सिचुएशन आया है, परिस्थिति आई है, इसका समाधान जल्दी हो जाए।
लेकिन के के पाठक बीपीएससी टीआरई वन में भी केके पाठक थोड़ा गए थे, लेकिन आपको लगता है कि जो लेट से गए उसी का खमियाजा B.Ed अभ्यर्थियों को भुगतना पड़ा?
लेट से, बहुत लेट से गए, बिल्कुल उसका खमियाजा भुगतना पड़ा B.Ed अभ्यर्थियों को। तो इसमें ऐसा ना हो, इनको जल्द जाना चाहिए। मैं यही आग्रह करूंगा केके पाठक सर से कि आप जल्द जाइए, और सरकार की तरफ से, सरकार से भी आग्रह करेंगे, नीतीश कुमार जी से आग्रह करेंगे कि इस मामले का निपटारा जल्द किया जाए, क्योंकि अब बाईस हज़ार जो शिक्षक है उनके लिए अब तो रात दिन क्या नींद नहीं आएगी, खाना नहीं खा पाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनके घर में तो हजार जो बाईस हज़ार शिक्षक है उनके घर में तो चूल्हा नहीं जला होगा, आज खाना नहीं बना होगा, तो उनकी क्या उन पर बीत रही होगी, ये चीज़ समझना चाहिए सरकार को भी और केके पाठक सर को भी और सुप्रीम कोर्ट।
हम्म। हम्म। क्या ऐसा तो नहीं है कि फिर वो जो बीपीएससी की बहाली आई है शिक्षक की, वही लॉलीपॉप देकर फिर वही खेल हो जाएगा?
अब देखिए सरकार क्या करेगी ये तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन हम अभ्यर्थियों के हित में मांग ही कर रहे हैं, जहाँ गलत होता है वहाँ हम उनके हक की बात करते हैं, हक के लिए आवाज़ उठाते हैं, तो अभी भी हम वही कर रहे हैं।
हम्म।
अगर डीएलएड वालों के साथ भी कहीं गर, कुछ गलत होगा तो उनके हक में भी हम लड़ते हैं।
हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं है कि B.Ed और डीएलएड भी हम बांटते हैं। जहाँ जिनके साथ कुछ गलत होता है, अन्याय होता है, तो हम उनके हक की आवाज़ उठाते हैं।
हम्म।
और हमने पहले भी कहा कि डीएलएड वालों के लिए सिर्फ वन टू फाइव में ही मौका है, ऊपर नहीं मौका है। B.Ed वालों के लिए ट्वेल्व तक मौका है।
हम्म।
लेकिन जो 2018 में किया गया कि B.Ed वाले वन टू फाइव में आ सकते हैं, तो ये तो एनसीटी ने उस समय गलत किया, तो उसका खामियाजा अभ्यर्थी को या शिक्षक को क्यों भुगतना पड़े। अब जो डिसीजन आया सुप्रीम कोर्ट का वो आगे लागू हो।
हम्म। बहुत बहुत धन्यवाद दिलीप हमारे साथ जुड़ने के लिए।
जी धन्यवाद।
तो देखिए, High Court के फैसले ने बाईस हजार B.Ed धारी प्राथमिक शिक्षकों की नींद हराम कर दी है। अब देखना होगा कि राज्य सरकार इस पर किस तरीके से एक्शन लेती है और सुप्रीम कोर्ट में अगर ये मैटर जाता है तो क्या फैसला आता है और किसके पक्ष में आता है। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।